संगीत के सभी प्रेमियों का हमारे म्यूजिकल इस्टूमेंट चैनल में हार्दिक स्वागत हैं आज हम लेकर हैं आपके लिए एक बीना का हर्मियम जो की बीना स्पेशल का रिल्ड इसमें लगा हुआ है सागवान की बीद और सवा तीन सब तक का हर्मियम है ये थी बॉड़ी देखेंगे इसकी बिल्कुल फ्रैस बोडी ये बहुत अच्छा बोडी है और चार इसमें एक ग्राम के सवर लगे हुए हैं जो कि एक्स्टर सर्जिंगर जिनको हम बोलते हैं ईख्टावस होा है यह देखीगा इसके हेंडलय यह ब्रास के हें जे वोड़ी की नीचे की बड़ी का पाइड दिखेए यह नीचे का हिस्टा है यह बूट को साफ सुत्रा है और यह जेकल वेलो हय जाव यह बैलो का बाल इसका यह है जो पराँन टैमन में इस टैट का बाल तो दूतरा हैंडल दिखाईगा इसका यह दूसरा साइड है इसकी सागवान की बॉड़ी इसकी बिल्कुल साफ सुत्री बॉड़ी है जरा सभी को भी आपको वर्क कराने का जरूरत नहीं है एकदम ओके कंडिशन में हार्बूनियम है पुराने की अगर हम बात करें तो कम शे हम टैयब का का काम हहा करता था पहले हर्मनियमों में अशुक्त की पैचान होती हैा में सभातीStarल करें यी मेल हर्मनियम है जिस्में बीना इस पेसल का रिड़ लगा हूँ न इसका सावंड वी को सुनातiyorsun हॊंदा और सवातियान सब्रक का यह Это रगांव सान्ड आपको सुना कि अ बान है झाल है कि वह तर में पे Mitte कि आवा di चक बारे ट्रखशने से दिर्दा उना God कर दो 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 I झाल झाल इसका एर फिटिंग होती अच्छा एर फिटिंग है मैं दिखाता हूँ आपको इसकी एर फिटिंग देखिएगा पुराने हार्मनियों की यही क्वालिटी होती है एर फिटिंग उसका बहुत ही अच्छा एर फिटिंग होता है राजकल के हार्मनियों में ऐसा नहीं होता क्योंकि नया हार्मनियों लेते हैं एक साल के बाद वो खराब हो जाता है लेकिन यह 20 साल पुराना होने के बावजूद भी आज भी एजटीज वैसा ही है क्योंकि सागवान की बोड़ी यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद